नमस्कार, स्वागत है आपका सेहतमंद नुस्खे में। मैं हूं आपके साथ सुमन आर नेगी। दोस्तों, वैसे सभी फलों से हमें कोई ना कोई स्वास्थ्य संबंधी फायदे मिलते ही हैं, लेकिन कुछ फल ऐसे होते हैं जिनकी पत्तियां भी बहुत फायदेमंद होती है। कई रोगों का इलाज हम इससे कर सकते हैं। एक ऐसा ही फल है पपीता। अब पपीता के औषधीय गुण तो आप सभी जानते हैं। त्वचा के पीगमेंटेशन, रिंकल्स कम करने से लेकर बालों को मुलायम बनाने का काम करता है पपीता। लेकिन इसकी पत्तियां बड़ी से बड़ी बीमारियों में फायदेमंद है, जैसे कि पपीते की पत्तियां डेंगू जैसी खतरनाक बीमारियों से भी लड़ने में मदद करती हैं। पपीते के पत्ते का जूस पीने से खून में प्लेटलेट्स बढ़ते हैं। पपीते के पत्तों में ऐसे गुण हैं जो रोगों से लड़ने में मदद करते हैं। डायबिटीज में पपीते के पत्ते का जूस। डायबिटीज में पपीते के पत्तों का जूस एक लाभकारी दवा है। पपीते का जूस पीने से ब्लड शुगर का लेवल कम हो सकता है, इसीलिए डायबिटीज के मरीजों को रोजाना थोड़ी मात्रा में पपीते के पत्तों का जूस पीना चाहिए। पपीते के पत्तों का जूस पीने से खून में शुगर की मात्रा घटती है और लिपिड लेवल भी कम होता है। पेट के लिए फायदेमंद है पपीते के पत्तों का जूस। पपीते के पत्तों का जूस या रस पेट के कई रोगों से लड़ने में मदद करता है। पपीते के पत्तों में कई तरह के एंजाइम्स होते हैं, जैसे कि पापेन, काइमोपापेन, प्रोटीज और एमिलेज आदि। इसीलिए रोजाना एक कप पपीते के पत्तों का जूस पीने से पेट की तमाम समस्याओं में आराम मिलता है। ये आपके पाचन शक्ति को बेहतर करता है, साथ ही पेट में गैस की समस्या को भी कम करता है। पीरियड्स में मददगार। महिलाओं को अक्सर पीरियड्स के समय कई समस्याओं का सामना करना पड़ता है। पीरियड्स की समस्याओं से छुटकारा पाने के लिए आप पपीते के पत्तों का काढ़ा बनाकर पी सकते हैं, इससे दर्द में राहत मिलेगी। इम्यूनिटी बढ़ाने में मददगार। पपीते के पत्तों के जूस का सेवन करने से इम्यूनिटी को मजबूत बनाया जा सकता है। इसमें कई ऐसे तत्व पाए जाते हैं जो इम्यूनिटी को मजबूत बनाने के अलावा इन्फेक्शन की समस्या से भी बचाने में मदद कर सकते हैं। पिंपल्स को करे दूर। पपीते के पत्तों को सेहत ही नहीं बल्कि स्किन के लिए भी काफी फायदेमंद माना जाता है। पिंपल्स की समस्या होने पर पपीते के पत्तों का पेस्ट बनाकर लगाने से या जूस पीने से पिंपल्स की समस्या से छुटकारा पाया जा सकता है। दोस्तों, आज हमने आपको बताए पपीते के पत्ते के फायदे। पपीते के पत्तों का आप किस तरीके से इस्तेमाल करें कि आपको इसके सभी औषधीय गुण मिल जाए। उम्मीद करते हैं आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आप हमसे कुछ और भी जानना चाहते हैं तो आप हमें कमेंट कर बता सकते हैं। आज के इस वीडियो में इतना ही। खुश रहे, तंदुरुस्त रहें। नमस्कार।